To dosto aaj मैं आपको ऐसे दो टिप्स एंड ट्रिक बताने वाला हूं जिसकी हेल्प से आप अपने YouTube videos या फिर YouTube शॉर्ट वीडियोज़ के costum thumbnail को चेंज कर सकते हैं अपने ही मोबाइल या फिर लैपटॉप से। इससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको एक प्रोफेशनल और एचडी क्वालिटी में thumbnail बनाना नहीं आता है तो मैं ऊपर आई बटन में या फिर मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इस वीडियो को देखने के बाद उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमारा पहला टिप्स है कि आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ऊपर थ्री डॉट दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जैसे जैसे मैं फ़ोन में बता रहा हूँ सेम आपको अपने लैपटॉप में करना है। और इसके बाद में टॉप कॉर्नर में आपको सर्च कर लेना है यूट्यूब डॉट कॉम। जैसे आप यूट्यूब डॉट कॉम सर्च करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस नज़र आएगा और वहाँ पर साइड में आपके चैनल का लोगो दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा your channel का, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और वहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा कस्टमाइज चैनल का। सिंपल सा आपको उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये सीधे आपके एक नए पेज पर लेकर जाएगा और वहाँ पर आपके सामने एक वीडियो का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। सिंपल सा आपको उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके चैनल पर जितनी भी वीडियो अपलोड होंगी वो दिखाई दे रहे होंगी। जिस भी वीडियो के costum thumbnail को आपको चेंज करना है उस वीडियो पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेंसिल वाला आइकन दिखाई दे रहा होगा, सिंपल सा आपको उस पर क्लिक कर लेना है और ये सीधे आपको नए पेज पर लेकर जाएगा। तो दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा अपलोड thumbnail, सिंपल सा आपको उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस नज़र आएगा और वहां पर आपके सामने वो thumbnail आ जाएगा जो आपने वीडियो के लिए बना के रखा था। आपको उसे सिलेक्ट कर लेना है। आप जैसे सिलेक्ट करेंगे आप पहले वाले पेज पर चले जाएंगे और वहां साइड में आपके सामने एक सेव का बटन दिखाई दे रहा होगा, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर वो thumbnail चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों सेकंड टिप्स में आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे आप उसे ओपन करेंगे वहाँ पर आपको सर्च कर लेना है वाई टी स्टूडियो और जैसे आप उसे सर्च करेंगे वहाँ से उसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको उसे ओपन कर लेना है। जैसे आप उसे ओपन करेंगे तो वहाँ पर वो बोलेगा कि आप इसे अपने YouTube चैनल से इसे लिंक कर लीजिए। सिंपल सा आपको उसे यहाँ पर लिंक कर लेना है और इसके बाद में आपके सामने एक नया इंटरफेस नज़र आएगा। दोस्तों वहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा व्यू मोर का, सिंपल सा आपको वहाँ पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने वो सारी वीडियो ओपन हो जाएंगी जितनी भी वीडियो उस चैनल पर अपलोड हैं। सिंपल सा आपको वहां पर एक वीडियो सिलेक्ट कर लेना है जिस वीडियो पर आपको अपना costum thumbnail चेंज करना। आपको उस पर जैसे क्लिक करेंगे टॉप कॉर्नर में आपके सामने एक पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है।
जैसे आप क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने एक पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको फिर से क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा चेंज का, आपको सिंपल सा उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने वो कस्टम thumbnail आ जाएगा जो कस्टम thumbnail इस वीडियो के लिए बना के रखा था। सिंपल सा उसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सिलेक्ट करेंगे आपके सामने डन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों इस तरीके से आपका कस्टम thumbnail चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों ये है दो टिप्स एंड ट्रिक जिसकी हेल्प से आप बहुत ही आसानी से अपना कस्टम thumbnail चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कर देना। और दोस्तों इस चैनल पर पहली बार अगर विजिट किए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, क्योंकि हम आगे भी ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो लाते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, बाय बाय।